नमस्कार दोस्तों, आप सभी दोस्तों का एक बार फिर स्वागत है मेरे YouTube channel MONEYMATTERS में। आज के इस video में हम CGHS card के बारे में बात करेंगे और जो भी आपके डाउट्स हैं उनको दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। video शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से मेरा निवेदन है, यदि आपने अभी तक चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। चलिए video पे चलते हैं। तो CGHS SCHEME क्या है? यह एक जो है ऐसी स्कीम है जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को मेडिकल कवर प्रोवाइड करती है। इस स्कीम का नाम ही central govt health scheme है और ये ministry of health and family welfare के अंडर अंतर्गत आती है। तो आपको पता होगा कि जो, जो भी लोग सेंट्रल गवर्नमेंट कर्मचारी हैं उन सभी लोगों के ऊपर ये लागू होती है। अब इसमें कौन-कौन सी प्रणालियां हैं, तो इसमें एलोपैथिक, होम्योपैथिक और आयुर्वेदिक, यूनानी और जो आज की डेट में इसमें जोड़ा गया है योग को भी जोड़ दिया है। अब अगर ये बात करें कि CGHS card के लिए कौन-कौन पात्र है, तो सभी केंद्रीय कर्मचारी और या फिर ऐसे कर्मचारी जो उनके जो डेपुटेशन पे आए हुए हैं और इन कर्मचारियों के परिवार, और अगर ये इनके परिवार CGHS क्षेत्र के जो कवर क्षेत्र है उसमें आते हैं, या फिर जो कर्मचारी अगर CGHS जो सिटी है उसके अंतर्गत वेतन भुगतान उसका किया जा रहा है तो वो इसमें है। दूसरा है केंद्रीय सरकार के केंद्रीय कर्मचारी और केंद्रीय नागरिक जो भी मतलब पेंशनर्स हैं वो भी, और उनके पेंशनर्स के परिवार वो लोग हैं, और जो सिटिंग और पूर्व जो सांसद हैं वो भी इसमें, इसमें हिस्सेदारी उनकी भी है। साथ में पूर्व राज्यपाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर, स्वतंत्रता सेनानी, पूर्व उपाध्यक्ष और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, सेवानिवृत्त न्यायाधीश भी इसमें कवर होते हैं। उच्च न्यायालयों के भी सेवानिवृत्त न्यायाधीश को इसमें कवर किया गया है। पत्रकारों को भी इसमें किया है जो भी कि जो दिल्ली में है, दिल्ली की पीआईबी से मान्यता प्राप्त हों। कुछ स्वायत्त संस्थाएं हैं उनको भी दी गई है, जिसके जिन उनको ये एक्सटेंड की गई है, जैसे कि दिल्ली पुलिस के जो कार्मिक है, दिल्ली दिल्ली में जो नौकरी कर रहे हैं वो, रेलवे बोर्ड के कर्मचारियों को किया है। अभी रिसेंट में डाक और टेलीग्राफ विभाग के कर्मचारियों को भी इसमें शामिल किया गया है। अभी आपको पता होना चाहिए CGHS में परिवार शब्द है वो क्या है। अब यहाँ आता है क्वेश्चन आंसर, मैं आपको शुरू करूँगा। तो इससे पहले भी मैंने एक video इसके बारे में पोस्ट की थी जिसका link मैंने आपको दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। तो उस, उस पर भी काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे कि क्या है, किस तरीके से अगर हम इसमें हैं कि नहीं है, इस तरह जो उनके जो क्वेश्चनरीज थी, तो उसी क्वेश्चनरीज को ध्यान में रखते हुए ये मैंने video बनाया है। सबसे पहले तो इसमें परिवार की डेफिनेशन क्या है, तो परिवार का मतलब यहाँ पे पति पत्नी है और उनके ऊपर जो भी आश्रित हैं वो परिवार आता है। अब आश्रित में जो होते हैं वो है माता पिता, बहनें, विधवा बहनें, विधवा बेटियाँ, नाबालिग भाई बहन, बच्चे जो स्टेप बच्चे हैं, सौतेले बच्चे, जो कि पूरी तरीके से सरकारी कर्मचारी पर निर्भर होने चाहिए। आमतौर पर सरकारी कर्मचारी है, उनके साथ में जो रहते नहीं हैं बच्चे या फिर जो उनके पेरेंट्स नहीं रहते, उसको इसमें शामिल नहीं किया जाता है। और उनका एक और क्राइटेरिया इन्होंने रखा है कि उनकी जो भी अगर उनको कुछ पैसा मिल रहा है गवर्नमेंट से तो पैंतीस सौ रुपये और उसके ऊपर जो डीए है उससे अधिक नहीं होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा है तो वो आपके ऊपर डिपेंड नहीं माना जाएगा। कई लोगों का कहना है कि मेरे फादर सरकारी नौकरी करते हैं या फिर मान लीजिए स्टेट गवर्नमेंट में नो जॉब करते हैं या फिर उनको खेती से कुछ पैसा आ रहा है तो क्या वो इसमें मेरे साथ में डिपेंडेंट मेरे हैं? तो बिल्कुल नहीं है। ये आपको देखना होगा कि उनकी इनकम जो है पैंतीस सौ रुपये से ज़्यादा नहीं हो मंथली। अगर इससे ज़्यादा नहीं है तो वो आपके डिपेंडेंट माने जाएँगे। नेक्स्ट है, इसमें क्वेश्चन ज़्यादातर लोगों को पूछा जाता है क्या CGHS card के लिए आश्रित बेटों और बेटियों की कोई आयु सीमा है? तो बिल्कुल है। इसमें जो लड़का है वो जब कमाने लगे या फिर 25 साल का हो जाए, इसमें जो भी वो पहले होता है तो वो आपके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। और अगर 25 साल तक आपके लिए है और लड़की जो है वो आपकी जब तक उसकी शादी नहीं होती है तब तक है। अब मानसिक रूप से अगर विकलांग बेटा है तो उसके लिए 25 साल के बाद भी वो CGHS का पार्ट पार्ट रहता है। इसमें विकलांग विकलांगता का अर्थ ये होता है जैसे अंधापन है या फिर उसको कम दिखाई देता है या उसको कुष्ठ रोग है या उसको मतलब सुनाई नहीं देता है, लोकोमोटर विकलांग है या मानसिक विकलांग है जैसे, तो ये साइकेट्रिक वगैरह है, तो इस तरीके के लिए मेडिकल बोर्ड का एक प्रमाण पत्र चाहिए। और अगर ये प्रमाण पत्र आपके पास है तो आप अपने बेटे के को अपने CGHS card में जोड़ सकते हैं। और जब लड़की का तो सीधा क्लियर है, जब तक उसकी शादी नहीं होती है तब तक वो है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वो पूछते हैं लोग कि मेरी विवाहित बेटी का अपने पति के साथ विवाद हो गया है, वह मेरे साथ रह रही है और मैं CGHS card धारक हूँ, क्या मैं उसको अपने में CGHS card में शामिल कर सकता हूँ? बिल्कुल नहीं। अगर आपने अपनी बेटी का विवाह कर दिया है और जब तक वो तलाकशुदा नहीं होती तब तक आप उसको नहीं कर सकते हैं। इसी में दूसरा क्वेश्चन आता है कि मेरी बेटी की शादी हो चुकी है लेकिन बेटा रोज बेरोजगार है, तो क्या मैं उनको बेटी को और उसके उसका जो दामाद है उसको अपने में शामिल कर सकता हूँ? तो बिल्कुल नहीं। आपकी लाइबिलिटीज़ अपनी बेटी के ऊपर तभी तक है जब तक उसकी शादी नहीं होती है। अभी आपने अगर आपका दामाद कुछ कमा नहीं रहा है तो ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट है, क्या मेरी जो बेटी का अगर कोई मामला है, तलाक का मामला कोर्ट में चल रहा है, तो क्या उसको आप कर सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं, आप उसको CGHS card उसके लिए नहीं बनवा सकते हैं। हाँ, जब उसका तलाक हो जाएगा तब उसको आप अपने CGHS card में जोड़ सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर कोई क्वेश्चन करता है कि उसका लड़का है पच्चीस साल से कम है और किसी कंपनी में काम कर रहा है, प्राइवेट कंपनी में, और वो टैक्स भी पे करता था, उसके बाद उसकी नौकरी छूट जाए तो क्या उसको CGHS में ऐड कर सकते हैं? तो आपको ध्यान ये देना है कि अगर आपका लड़का जब नौकरी कर रहा था उसकी साल पच्चीस साल से पहले या मान लो बीस इक्कीस साल में, तो वो अपने आप ही आपके कार्ड से आउट हो जाता है। अगर उसकी नौकरी छूट जाती है तो आप उसको पच्चीस साल की उम्र तक अपने कार्ड में ऐड कर सकते हैं, उसको अपने साथ में CGHS फैसिलिटी दिलवा सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन लोग करते हैं कि मेरे पति पत्नी जो है दोनों लोग हम गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, और हम अपने आश्रित भाई बहनों को जो भी है उनके लिए क्या अलग अलग कार्ड बनवा सकते हैं? तो बिल्कुल इसमें ऐसा है कि अगर आप और आपकी पत्नी दोनों लोग सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं तो आपकी पत्नी अपने माँ बाप के लिए बनवा सकती है CGHS कार्ड और आप अपने जो भी डिपेंडेंट है उनके लिए बनवा सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन लोग करते हैं कि मेरे पति पत्नी जो केंद्र सरकार के अधीन कार्य कर, करते हैं और उनका अलग अलग CGHS कार्ड बन रहा है, तो क्या ये ज़रूरी है क्या दोनों लोग अलग अलग कार्ड बनवाएं? ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। जो भी पति पत्नी में कोई भी एक आदमी इसका सब्सक्रिप्शन लेके और अपना CGHS कार्ड बनवा सकता है, दोनों को बनवाने की ज़रूरत नहीं है। और आप अपने जो उसमें जो आपकी पत्नी या आप में से जो भी ज़्यादा सैलरी ले रहा होगा वही उसके नाम से CGHS कार्ड इशू होगा और वो CGHS कार्ड पे उसी का सब्सक्रिप्शन लगेगा, दोनों लोगों का नहीं लगेगा। ये सेम उसी कंडीशन से है जो एचआरए का पोजीशन भी इसी तरीके से आता है। चलिए नेक्स्ट, अगर क्वेश्चन ये भी आता है क्या गोद लिए हुए बच्चे का CGHS कार्ड बन सकता है, तो बिल्कुल बन सकता है, बट वो जो गोद उसने आपने लिया है वो कानूनी तौर से लीगली गोद लेना चाहिए। अभी नेक्स्ट है कि जैसे मान लीजिए कि आपके माता पिता वो हरियाणा में रह रहे हैं और आप दिल्ली में हो, तो दिल्ली वाले को CGHS कार्ड की फैसिलिटी है, तो क्या आप मतलब उनको CGHS के थ्रू उनका नाम अपने में डाल के और उनको यहाँ से दवाइयाँ बेच सकते हो? तो बिल्कुल भी नहीं बेच सकते हो, क्योंकि CGHS का जो रूल है उसमें बिल्कुल क्लियर कट लिखा हुआ है कि जो भी कार्ड धारक है, जो भी डिपेंडेंट है, वो उस कर्मचारी के साथ में रहना उसका ज़रूरी है। अगर आपके माता पिता या फिर आपका कोई बच्चा अगर साथ नहीं रह रहा है तो वो आपके कार्ड में इंक्लूड नहीं होगा। नेक्स्ट है कि अगर मेरे पिताजी के पास कोई मान लो कृषि योग्य भूमि है, मतलब कि जो एग्रीकल्चर लैंड है, उसमें फसल उस मान लीजिए इस साल नहीं हुई, बट बट उनको होती तो है, और उनकी जो इनकम है मतलब मंथली वो चार तीन लाख से मतलब क्या बोलते हैं पैंतीस सौ रुपये से ज़्यादा हो जाती है, तो इस कंडीशन में नहीं होती। आपकी पिता की फसल इस साल बिगड़ी है, नेक्स्ट साल तो फिर होगी, तो आप उसमें ये कंडीशन देके आप उनको नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल इसमें क्लियर कट है, पैंतीस सौ से अगर कम उनका स्रोत है और वो आपके साथ रह रहे हैं तभी वो आपके CGHS के कार्ड के लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन ये भी लोग करते हैं क्या CGHS कार्ड सुविधाओं के परिवार के सदस्यों पर निर्भर ससुराल को भी शामिल किया सकता है। तो इसमें ऐसा है कि जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि अगर कोई महिला कर्मचारी है, वो चाहे तो अपने माता पिता को उस कार्ड में इंक्लूड कर सकती है, तो ये उसका अधिकार है। और अगर फिर भी आप सोचते हैं कि नहीं आपको अपने में है, तो ये आपको पहले डिस्कस करना पड़ेगा कि आपकी पत्नी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है और आप नहीं हैं तो वो अपने परिवार को जोड़ेगी, माता पिता को जोड़ेगी या अपने सास ससुर और अपने हस्बैंड के परिवार वालों को जोड़ेगी। ये कंडीशन उसको दी गई है और वो अपने हिसाब से करेगी। तो अब आपको बता देता हूँ फैक्ट्स क्या है आज की डेट में। CGHS बहुत ही अच्छी स्कीम है और इस स्कीम के तहत जो कम से अभी जो इंडिया के अंदर कार्ड होल्डर्स हैं वो ग्यारह लाख पचासी हज़ार आठ सौ पचपन लोग कार्ड बन चुके हैं, जिस जब मैं video बन, बना रखा तब तक। और जो इसके बेनिफिशरीज़ हैं वो हैं तकरीबन तकरीबन पैंतीस करोड़ पैंतीस करोड़ के ऊपर इसके बेनिफिशरीज़ हैं। और इसके टोटल वेलनेस सेंटर इंडिया के अंदर में चार सौ छब्बीस हैं। और इसके जो आ, मतलब अगर छोड़िए आप टुडे का तो छोड़िए, इसका अभी जो फैसिलिटीज़ है वो पहले 25 सिटीज़ में थी और अभी इसकी रिसेंटली 37 सिटी में इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। और उम्मीद है कि जिस तरीके से गवर्नमेंट इनिशिएट कर रही है तो वो इस सिटीज़ की संख्याओं को भी बढ़ाएगी। तो हो सकता है कि कल को आपकी सिटी भी उसमें आ जाए। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने अपने इस video में आपको जानकारी देने की पूरी कोशिश की है कि किस तरीके से CGHS card के कुछ क्वेरीज लोगों की होती है, उन क्वेरीज को दूर करने की कोशिश की है। एक क्वेश्चन मेरे पास मेरे video, पिछले video में ये भी आया था कि क्या मैं, मैंने अपने पति से जो है डिवोर्स ले लिया है, तलाकशुदा हूँ, और क्या मैं उसको अभी भी मैं उसमें CGHS card में इंक्लूड रह सकती हूँ? तो बिल्कुल नहीं रह सकती हैं आप। आपको अगर आपने अपने पति से सेपरेशन ले लिया, बेशक वो आपको गुजारा भत्ता देते हैं, इसके लिए लीगली प्रोसेस तो हो सकती है कि आप कोर्ट के थ्रू ऑर्डर करवाएं, वो सिंपैथिकली अगर आपको देना चाहे तो दे सकता है, बट क्लियर कट रूल ये है अगर आप अपने अपने पति से सेपरेट हो गए तो आपको फिर गवर्नमेंट की अदर फैसिलिटीज़ नहीं मिलेगी, उसमें CGHS card भी है। तो video को अंत तक देखने के लिए आप सभी दो, दोस्तों का धन्यवाद। अगर video पसंद आया तो इसको शेयर कर दीजिएगा, लाइक तो बनता ही है। इसी नोट के साथ video करते हैं वाइंड अप। Thank you.